हाई गे सबस्वागे थे तो न्यूट्रिगोल चैनल पे आज मैं आपको बताने वाली हूँ नोकिया के एक जबर्दस फोन के बारे में जिसके उपर आपको आज की डेट में एक कमाल की डील मिल रही है तो फटा-फट से मैं आपको बताती हूँ उस फोन के जबर्दस पेक्स और उसके साथ मैं आपको बताऊंगी कि कैसे ये फोन हमारा आज की डेट में 6-7,000 रुपे में बेस्ट आप्शिन मन जाता है सबसे पहले तो जो एक चीज है जो कि कि सब जानते हैं Nokia के बारे में वो यह है कि Nokia अपनी क्वालिटे के लिए जाना जाता है इसके जो डिवाइस होते हैं वो हमारे काफी डिउरेबल डिवाइस होते हैं और इस phone के अंदर भी आपको Nokia का पूरा भरोसा मिलेगा, पूरी quality मिलेगी. ये device हमारा 6000 Aluminium Series से बना हुआ है, बहुत ही solid, durable device ही हमारा. Unimetal Body का device ही आप देख सकते हैं, device की look भी हमारी बहुत ही प्यारी आ रही है, हाथ में hold करा हूँ अगर आपने इस device को तो आपको काफी solid device लगेगा, और उसके साथ जो ये copper finish आ रही है, इसके corners पे, edges पे, वो बहुत ही killer look दे रही है. मैंने अपने channel पे जितने भी phones की unboxing करी है, उन मेंसे ये most durable devices में से एक device है. आप इसी range के हमारे बाकी की devices को अगर देखेंगे, जैसे कि हमारा realme C1 है, C2 है, infinix के devices आते हैं, redmi के कुछ devices आते हैं, उन सम्मेह में plastic body मिलती है. मतलब आप इन मेंसे किसी भी device को use करो, तो 6-8 भाहिने या maximum एक साल में तो वो device हमारा खराब हो जाएगा. और यहां पर यह जो हमारा Nokia का device है, इस पे आप मतलब पूरा भरोसा कर सकते हो, 2-3 साल तक आपका ये device कही नहीं जाने वाला. मज़े से यूज करो आप इस device को, मतलब जैसे हम वर्जी यूज करो, इसके उपर आपके scratches में आने, unimetal body है, matte finish है, मतलब इसकी look भी हमारी, आपके काफी time तक यूज करने में भी ऐसी ही रहेगी. मतलब इसी बात पर अगर हम देखें, तो इस device से आपके पूरे पैसे वसूल हो जाएंगी. और इसके साथ अगर आपने इसको hold करा हुआ है, तो आपको, या आपके किसी friend को, मतलब कोई अगर आपके हाथ में इस phone को देखेगा, तो उसको देखने से ये लगे हैं कि आपने में इस budget में किसी और device में नहीं देखने को मिलता, और उसके बाद जैसे कि ये device मेरा अभी एक साल पुराना device है, अभी मैंने इसके अंदर Android पाएंड अपडेट किया है, और आपका जो Android Q update है, वो भी आपको इसमें जरूर मिलेगा, क्योंकि आप देख सकते हैं कि ये हमारा Android 1 device है, आपको सारे Google updates, Android updates इस device में जरूर मिलेंगे, ये इस device को और बढ़िया बना देता है, बतलब आपका device दो-तिन साल यूज़ करने में भी updated रहेगा बिलकुई, इसके बाद अगर मैं आपको इस device के box content दिखाऊं, तो सबसे बहले हो तो आप देख सकते हैं कि हमें इसक earphones मिलते हैं, मतलब सही quality के मिल जाते हैं, बाकी तो इस budget में कोई हमें earphones देता ही नहीं है, उसके बाद आप देख सकते हैं कि type C cable हमें मिलती है, और साथ में ये है हमारा major highlight, आपको इस device के अंदर 18 watt का fast charger, box के अंदर fast charger वो भी 18 watt का, मतलब मज़े से use करो device को, कोई tension मतलो फट AI नहीं है, मतलब से build की बात करी है, कुछ ports की बात करी है, और fast charger की बात करी है, और अभी ही इसने actual में देखा जाए, तो पूरा competition खतम कर दी है, अपना 67,000 रोपे के budget में, लेकिन अभी और भी features बाकी है, मैं आपको बता रही हूँ, ये best option है, आप बस सुनते जाएए, अब इसके display की बात कर लेते है, इसके अंदर हमें मिलता है 5.5 इंच का full HD resolution वाला display, और उसके साथ आपको gorilla glass की में protection मिलती है, इसके display की उपर, साथ ही इसका display आप देख सकते है, bright colorful तो है, इसके साथ आपको इसके अंदर modes में मिल जाते है, तो देखा जाए, तो बड़िया display मिल और शायद ही कोई phone होगा 6-7,000 पे में जिसमें हमें full HD resolution वाला display मिले, अब इसके वाद इस device के अदर हम camera की बात करें तो वो तो आपको हैरान कर देगा, इसके अंदर हमें मिलता है, काल्जी इसका camera, must एकदम जबर्दस camera, आप fix देखो, कुछ कहने की बात ही नहीं, single camera मिलता हमें 16 megapixel का, लेकिन fix के अंदर आपको detailing कितनी बढ़िया मिल रही है, आप देख सकते है, मैं आपको zoom करके दिखाती हूँ pick को, कितनी जबर्दस detailing है, एकदम crisp photograph आ रही है हमारी, इस pick के अंदर आप देख सकते हो, कितने natural looking हमारे colors आ रही है, ऐसा नहीं है कि यह boost करके colors को change कर है, बिल्कुल enhance नहीं कर रही है, एकदम natural accurate colors आ रही है, edge detection आप देख सकते हो, कितना बढ़िया आ रहा है, मतलब foreground, background में कितना अच्छा जबर्दस difference आ रहा है, इसके camera की quality बहुत ही जबर्दस है, कालजी इसका camera है, competition बचता ही नहीं है, और साथ में यह selfie camera आप देख सकते है, आप देख सकते है, edge detection, selfie camera का भी हमारा काफि सही है, तो camera wise भी, चाहे हम front camera देखे, back camera देखे, दोनो camera wise भी यह device हमारा बढ़िया हो गया, अब इसके processor की बात कर लेते है, इस device की अंदर हमें मिलता है, snapdragon 630 का processor, और इसका intuitive score आप देख सकते है, 89,000 आया है, मतलब 7,000 रुपे क इसका PUBG review, gaming review भी, अभी कुछी देर में upload कर दूँगी TNG gaming channel पे, मेरे इसाब से आप इसका gaming review देख लें बहले, उसके बाद ही device को खरीदें, कोई जल्दबाजी नहीं है, पहले देख लेना टेस्टिंग और भी टेस्टिंग कर रही हूं मैं इसकी, बाकी channels पे आपको मिल जा हैं, और साथ में कमी की बात करूँ तो इस device में एक कमी जरूर आती है, जो कि Nokia की devices में हमें मिलती है, कि हमें इसके अंदर मिलता है hybrid slot, तो आपको चूज करना पड़ेगा कि आपको 2 SIM card डाल रहे हैं या 1 SIM card और 1 memory card डालना है, यह एक छोटी सी कमी आ जाती इस device के अंदर, पर बाकी देखा जाए, तो यह हमारा इस budget के अंदर, 6-7,000 रुपे के budget में एक धासू option बन जाता है, और यह device हमारा Nokia का 6.1, यह पहले हमारा 17,000 रुपे के device था, उसके बाद 13,000 रुपे का प्राइस हुआ, और अभी यह आपको सीधा सीधा 7,000 रुपे में मिल रहा है, इतना ह खरीबने का लिंक में दिया हुआ है, आप उस लिंक को जाके देख सकते हैं, और उसके साथ इसकी टेस्टिंग भी देख लें, और अगर आपको एक बड़िया डिवाइस लेना है 6-7,000 रुपे के budget में, तो मेरे साब से इससे बड़िया कोई option नहीं है, फटा-फट से ले आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, मैं जद आपस हाँगी आपके लिए और पर इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ, चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब करने के बाद बलाइक को प्रेस करना ना भूलें